हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बनाएँगे नवरात्रि स्पेशल अष्टमी और नवमी के लिए पूरा प्रसाद, जो कि हम बहुत ही जल्दी और झटपट बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को पूरा वॉच करें। सबसे पहले हम बनाएँगे छोले, जिसके लिए मैंने काला छोले लिया है। इसे मैंने भिगा के रखा था तीन से चार घंटा के लिए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और डालेंगे नमक और डालेंगे घी। इसे हम बिजल लगाएँगे तीन से चार लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब हम यहाँ पर रखेंगे खीर। खीर बनाएँगे, इसके लिए मैं बना रही हूँ सेमिया का खीर। आप यहाँ पे चावल या फिर साबूदाना कोई भी खीर बना सकते हैं। सेमिया एक चम्मच घी डालेंगे और सेमिया को हम ब्राउन कलर होने तक भूनेंगे। तो ये देखिए सेमिया जो है वो हम लो टू मीडियम फ्लेम में भून रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर दूध हमारा उबाल चुका है, अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे काजू, चाहे तो आप दूसरा कोई दूसरा फ्रूट्स भी डाल सकते हैं और अच्छे से हमें इधर भून लेना है। देखिए कलर जो है वो चेंज हो रही है, हमें इसमें हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं भूनना है। अब हम जैसे दूध में अच्छे से उबाल आया है तो हमने इसमें सेमिया को डाल दिया है और गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया है। और लो फ्लेम में हम गैस में ये जो खीर है इसे हम पकने के लिए रखेंगे। ये उबालते रहेगा। ये जो खीर है बहुत झटपट बन जाता है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। फ्रेंड्स, ये प्रसाद के लिए बन रही है तो इसे हमें जल्दी जल्दी करके सब कुछ बनाना है, इसीलिए हम यहाँ पर खीर बना रहे हैं। और ये देखिए मैंने इसमें डाल दी है चीनी। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मीठा कितना ज़्यादा कम खाते हैं उस हिसाब से। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स मैंने और डाल दिया है। तो देखिए हमारा जो सेमिया खीर वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम बनाएँगे सूजी का हलवा। तो सूजी को भी हम पहले भूनेंगे। तो मैं क्या करती हूँ कि बहुत ज़्यादा घी से नहीं बनाती हूँ, मैं बहुत कम घी यूज़ करती हूँ खीर या फिर सूजी का हलवा बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी डाला है और एक कप सूजी डाला है। इसे हम भूनेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी रखा है सूजी के लिए। इसमें मैं डाल रही हूँ चीनी। यहाँ पर एक कप चीनी है, जितना सूजी लेंगे उतना ही मैंने चीनी लिया है। और इसमें डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। अब मैं कुछ यहाँ पर केसर के धागे डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, अगर आप थोड़ा सा कलर चाहते हैं यहाँ पर केसर डाल सकते हैं। तो ये देखिए सूजी हमारा ब्राउन होने तक भून चुका मैंने हल्का ब्राउन किया है और जो इसमें जब तक सूजी में अच्छा खुशबू आएगा तब तक हमें भून लेना है और तुरंत हमें डाल देना है शुगर सिरप। जो शुगर सिरप हमने बना के रखा है इसे हम डाल देंगे। अगर हम इस तरीके से बनाते हैं तो बहुत जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स। हमारा जो प्रसाद होता है सुबह सुबह हम जल्दी में प्रसाद बनाते हैं तो जल्दी होना होता है ना, तो इसीलिए हम इस तरीके से बनाएँगे ताकि जल्दी हो जाए। अब हम डालेंगे इसमें ड्राई फ्रूट्स और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा जो सूजी का हलवा है ये अब बन चुका है। आप चाहे तो इसमें और ज़्यादा घी डालना चाहते हैं तो यहाँ पर खूब सारा घी आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए सूजी का हलवा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है।
अब हम बनाएँगे आलू की सब्ज़ी। तो यहाँ पर हमने प्याज लहसुन का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि ये प्रसाद के लिए बन रही है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैं एक पेस्ट बना रही हूँ जिसके लिए मैंने टमाटर लिया है, कुछ काजू और लिया है दो तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक। इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। और ये देखिए तेल में मैंने डाला है कुछ खड़े मसाले जैसे कि दालचीनी, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, शाह जीरा, दो हरी मिर्च और कुछ करी लीव्स। बस इनको चटक आने देंगे अच्छे तरीके से। इसमें हम डालेंगे बनाया हुआ पेस्ट, जो कि हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था, वो हम इसमें डालेंगे और इसे हम भूनेंगे, क्योंकि इसमें हम दूसरा एक्स्ट्रा ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं करेंगे। कम मसाले में हम ये जो आलू की सब्ज़ी है उसे हम बनाएँगे फ्रेंड्स। यहाँ पर हल्दी पाउडर डालेंगे, मिर्च पाउडर मिर्च पाउडर ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है, कलर अच्छा आएगा इसलिए मैंने इसमें डाला है। आप चाहे तो और भी इसमें हरी मिर्च को डाल सकते हैं ज़्यादा करके। तो बस थोड़ा, थोड़ी देर हम इसे फ्राई करेंगे जब तक कि तेल बाहर ना आ जाए। अब हम इसमें डालेंगे धनिया और जीरा का भुना हुआ पाउडर, एक चम्मच डालेंगे। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कुछ कसूरी मेथी, एक चम्मच जितना कसूरी मेथी डाल दिया है, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। ये है चाट मसाला और ये है गरम मसाला। तो बस हमें यहाँ पर ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं करना है, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और मैं इसमें थोड़ा सा चीनी भी डाल रही हूँ, इससे जो है ना सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो बस हमारा जो है यहाँ पर सब्ज़ी का मसाला तकरीबन बन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हींग। हींग डालेंगे तो फ्लेवर अच्छा अच्छा आएगा और डाइजेस्ट भी हो जाता है, तो इसीलिए हमने हींग डाल दिया है। अब हम डालेंगे बॉईल किया हुआ आलू। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन आलू को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अच्छे से मैंने पहले बॉईल कर लिया था, तो अब मैंने इसको यहाँ पे डाल दिया। अगर आपने ज़्यादा ही आलू का, आलू को बॉईल कर लिया है तो आप क्या करेंगे, हाथों से उसको तोड़ के डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं किया है, इसीलिए मैंने कट करके इसमें डाला है। इसको हम अच्छे से भूनेंगे। तो बस मैं यहाँ पर मिक्सी जार में जो मसाला था उसी में मैंने पानी रख के इसमें डाल दिया। अगर आप ग्रेवी नहीं चाहते हैं तो बस मसाला डाल के थोड़ी देर फ्राई करके इसको आप निकाल सकते हैं। और अब हम डालेंगे इसमें धनिया पत्ता। तो देखिए यहाँ पर आलू करी जो है वो बहुत अच्छे से बन गया। लास्ट में हम डालेंगे घी, एक चम्मच घी डालिए। ये जो प्रसाद में है ना बहुत अच्छे से फ्लेवर लाता है। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारा आलू का करी बनकर तैयार है। तो अब छोले को देख लेते हैं। छोले तो हमारा बहुत पहले ही बॉईल हो चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से छोला बॉईल हो चुका है। तो अब हम छोले को लगाएंगे तड़का। तेल गर्म होने पर इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच से भी कम राई, करी लीव्स और डालेंगे हम हरी मिर्च। हरी मिर्च यहाँ पर हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे और रेड चिली साबुत लाल मिर्च। इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। बस थोड़ा सा हम इसे फ्राई करेंगे, चटकाने देंगे। ये है कश्मीरी रेड चिली पाउडर आधा चम्मच।
अब हम डालेंगे यहाँ पर धनिया और जीरा का पाउडर आधा चम्मच और हम डालेंगे यहाँ पर छोले मसाले। छोले का जो मसाला होता है ना, वो हम यहाँ पर एक चम्मच डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मसाला हमारा फ्राई हो चुका है। यहाँ पर बहुत देर तक हमें नहीं भूनना है। बहुत ही जल्दी जल्दी इसे भूनने के बाद हम इस छोले को यहाँ पे डाल देंगे। छोले में जो पानी था वो मैंने नहीं फेंका है, उसके साथ में छोले को यहाँ पर डाल दिया है। अगर आप छोले में थोड़ा सा ग्रेवी चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो ये मैंने डाल दिया इसमें चाट मसाला। चाट मसाला बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और डालेंगे नमक। पहले भी मैंने नमक डाला था, इसीलिए यहाँ पर उसी के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। तो देखिए जो पानी है वो ड्राई हो चुका है। इतना तो पानी होना चाहिए पूरी के साथ खाने के लिए। छोले एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद। ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। तो ये देखिए छोले बनकर बिल्कुल तैयार है। है ना? कम मसाले में छोले बनकर बिल्कुल तैयार। अब हम बनाएँगे पूड़ी। पूड़ी हम यहाँ पर गेहूँ के आटे से बना रहे हैं और मैं इसमें डाल रही हूँ सूजी। दो कप मैंने लिया है गेहूँ का आटा, आधा कप से भी कम मैंने डाला है सूजी और मैंने डाला इसमें कसूरी मेथी, रेड चिली पाउडर, नमक और डाला है तेल। बस इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप कुछ और मसाला डालना चाहते हैं तो इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए हम पहले तेल के साथ में आटा को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहे तो मैदा से भी इसे बना सकते हैं। अब हम इसे पानी डाल के इसे एक आटा का डो लगाएँगे, क्योंकि पूरी के लिए जो आटा होता है ना, हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या टाइट नहीं करना होता है, नॉर्मल होना होता है। लेकिन यहाँ पर मैंने सूजी डाला है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा नरम आटा को मिलाऊँगी, सॉफ्ट मिलाऊँगी, ताकि हम जब इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे तो ये थोड़ा सा फूल जाता है। तो ये देखिए हमने आटा को इस तरीके से मिलाया है। थोड़ी देर हम इसे रेस्ट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर दस मिनट के लिए रख देंगे। दस मिनट के बाद आटा, सूजी जो है वो फूल चुका है आटे में। अब हम आटा को थोड़ी देर अच्छे से हाथों से मसल लेंगे। ये देखिए मैं इस तरीके से पूरी का आटा को मिला रही हूँ, क्योंकि हमें जो आटा है ना बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। तो इस तरीके से लोई काट लेंगे और अब हम पूरी को बेल लेंगे। तो बस है ना, कितना झटपट हमारा ये प्रसाद बनकर तैयार है। आप चाहे तो इसे पूजा में प्रसाद के रूप में बनाएँ या फिर आप घर में कोई मेहमान आ जाए तो जल्दी जल्दी में अब इस तरीके बना सकते हैं। बिना प्याज लहसुन का, बिना ज़्यादा मसाला डाले इतना अच्छा टेस्टी टेस्टी खाना बनकर बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल फुली फुली पूरी बनकर हमारा तैयार हो चुका है। अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा है, थोड़ा सा भी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट में बोले कि कैसा बना है। तो फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।